क्या दुनिया का सबसे अमीर, सबसे समृद्ध कहलाने वाला देश कर्ज चुकाने में फेल होने वाला है? क्या सपनों वाला अमेरिका किसी बुरे सपने के सच की ओर कदम बढ़ा चुका है? इस स्पेशल bq explainer में हम समझेंगे अमेरिका के सिर पर मंडराने वाले डिफॉल्ट संकट को और क्या है ये Debt Ceiling जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है। तारीख एक जून। इससे पहले अमेरिका की तमाम राजनीतिक आर्थिक ताकतें एकमत होकर, सहमत होकर किसी नतीजे पर पहुंची तो ठीक, वरना दुनिया का सबसे ताकतवर देश कर जाएगा डिफॉल्ट। कुछ दिन पहले अमेरिका की ट्रेजरी सेक्रेटरी Janet yellen ने अमेरिकी संसद को चिट्ठी लिखकर ये कहा था कि सरकार कर्ज लेने की सीमा को बढ़ाए, नहीं तो वो जून के बिल्स का भुगतान नहीं कर पाएगी, क्योंकि सरकारी खजाने में पैसे खत्म हो रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ट्रेजरी सेक्रेटरी ने कह ही दिया है, बाइडेन राष्ट्रपति हैं, उन्हीं की सरकार है, तो तुरंत ये मामला सुलझ जाना चाहिए। लेकिन मामला फंस गया है अमेरिका की ऑपोजिशन रिपब्लिकन पार्टी से Debt Ceiling बढ़ाने की सहमति पर। रिपब्लिकन पार्टी चाहती है कि बाइडेन सरकार अपने खर्चों को कम करे। ऑपोजिशन की शर्त है कि अगर बाइडेन सरकार वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस की सीमा को मानकर ही खर्च करे तो Debt Ceiling को हटाने पर सहमति बन सकती है, जबकि बाइडेन सरकार इसे रिपब्लिकन पार्टी की नई राजनीतिक चाल की तरह देख रही है, क्योंकि अगर बाइडेन ने जिन योजनाओं का ऐलान किया है उन पर खर्च नहीं करेंगे तो उसका असर आने वाले चुनावों पर दिख सकता है, इसलिए वो भी कदम पीछे खींचने को तैयार नहीं है। खैर, ये दाव पेच तो चलते रहेंगे, लेकिन इन सब के बीच दो सवाल आपके मन में उठ रहे होंगे। पहला कि Debt Ceiling संकट क्या है और दूसरा कि दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी, सबसे अमीर देश अमेरिका यहां तक पहुंचा कैसे। सबसे पहले Debt Ceiling संकट को समझिए। दुनिया में सभी देशों के अपने अपने खर्चे होते हैं। सरकारें social security scheme, medical scheme, defence, industries के लिए इंसेंटिव्स और कई दूसरी चीजों पर खर्च करती हैं। इन खर्चों को पूरा करने के लिए सरकारें टैक्स या दूसरे सोर्सेज से कमाई करती हैं। आमतौर पर खर्चे हमेशा कमाई से ज्यादा ही रहते हैं और इस कड़वी सच्चाई से अमेरिका भी अछूता नहीं है। अमेरिका अपने खर्चों को पूरा करने के लिए कर्ज लेता है, लेकिन वो कर्ज कितना ले सकता है उसकी भी एक सीमा है, क्योंकि ये कर्ज चुकाने भी तो होते हैं। इसी लिमिट को Debt Ceiling कहते हैं। डेट यानी कर्ज और सीलिंग यानी छत या कहें सीमा, यानी कर्ज लेने की सीमा। अब बात इसी लिमिट को बढ़ाने की चल रही है। हर साल अमेरिका के खर्चे उसकी कमाई से काफी ज्यादा होते हैं, जिससे एक डेफिसिट या घाटा पैदा होता है। पिछले दस साल के दौरान घाटा चार सौ बिलियन डॉलर से बढ़कर तीन ट्रिलियन डॉलर पहुंच गया है, यानी तीन लाख करोड़ डॉलर। Janet yellen कई बार अमेरिकी संसद से कर्ज की सीमा को बढ़ाने के लिए कह चुकी हैं, ताकि अमेरिका को कम से कम एक हिस्टोरिक डिफॉल्ट के खतरे से बचाया जा सके। यहाँ ये बताना जरूरी है कि अमेरिका में कर्ज की सीमा अभी इकतीस पॉइंट चार ट्रिलियन डॉलर है, जबकि अमेरिका अब तक तीस पॉइंट एक ट्रिलियन डॉलर कर्ज ले चुका है। हालांकि अमेरिका का इतिहास ये भी है कि कर्ज की सीमा को कई बार बढ़ाया गया है। उन्नीस सौ साठ से लेकर अब तक अठहत्तर बार इस सीलिंग को बढ़ाया जा चुका है और कभी भी डिफॉल्ट नहीं हुआ है।
अब इस बार क्या होगा ये तो देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। अब दूसरा सवाल कि अमेरिका इस स्थिति में पहुंचा कैसे, तो इसके लिए आपको दो दशक पीछे चलना होगा। दो हज़ार एक और दो हज़ार आठ के दौरान जब मंदी ने अमेरिका और पूरी दुनिया को घेरा था, तब अमेरिका ने अपने देश को मंदी से उबारने के लिए बैंकिंग सिस्टम में पैसा पानी की तरह बहाया था, जो कई सालों तक चलता रहा। फिर दो हज़ार सत्रह में ट्रंप की सरकार ने टैक्स में कटौती कर दी, जिससे सरकार की कमाई और कम हो गई। रही सही कसर कोविड नाइनटीन ने पूरी कर दी। सरकार के खजाने पर दबाव पड़ा और उसी पर भारी कर्ज चढ़ता चला गया और आज अमेरिका इन हालात में है। उम्मीद है कि आप debt ceiling और उस पर चल रही खींचतान को पूरी तरह से समझ गए होंगे। तो अब इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही इंसाइटफुल एक्सप्लेनर्स के लिए bq prime hindi को सब्सक्राइब कीजिए।